पिछली कथा में जो आपने सुना उसका जवाब ये है कि गुणवती जो थी वो अपने पति और पिता के मरने पर बहुत रोने लग गई, लेकिन उसे कुछ बेहोश हो गई। कुछ समय के बाद उसको ये ध्यान आया कि भाई उसके जो पिता और पति हैं उनका दाह संस्कार भी करना है। उसने अपने घर का सारा सामान बेचा और दाह संस्कार करा। उसने बहुत विलाप किया कि उस विधवा का अब क्या होगा, कौन उसका लालन पोषण करेगा। उसके बाद उसने क्या किया, भगवान विष्णु जी की दिन रात पूजा तपस्या करी, कार्तिक का सारे नियमों को पालन किया और एकादशियों का व्रत रखा। ये दोनों ही भगवान विष्णु को बहुत प्रिय हैं। भगवान विष्णु ने बताया सत्यभामा को, जो गुणवती थी वही इस जन्म में तुम मेरी पत्नी बनी हो। और जो के समय में सतयुग में मायापुरी में अत्रि गोत्र नाम का जो देव शर्मा का ब्राह्मण था वो इस जन्म में सत्राजीत है। और चंद्र शर्मा जो तुम्हारा पति था वो डाकू है और भामिनी तुम वही गुणवती हो। तो कार्तिक व्रत का जो प्रताप है उसने तुम्हें मेरी पत्नी बनाया। जो तुमने मेरे मंदिर के पर तुलसी का पौधा मेरे द्वार पर लगाया था वही तुम्हारे आंगन में कल्प वृक्ष के रूप में खड़ा है। उस जन्म में जो तुमने दीप दान किया था उसके कारण तुम्हें सुंदर देह मिली है। तुम्हारे शरीर में शोभा उसी से बढ़ी है। तुम घर में साक्षात लक्ष्मी के रूप में निवास करती हो। देखिए जन्म में जो तुमने सब व्रत रखे थे वही पति स्वरूप विष्णु को अर्पण कर दिए थे, उसके प्रभाव से ही तुम मेरी प्रिय भामिनी हुई। पहले के जन्म में आजीवन तुमने जो नियम पालन किए थे, kartik Maas का व्रत किया था, उसके प्रभाव से मेरा और तुम्हारा वियोग नहीं होगा। kartik Maas में व्रत आदि करने से मुझे तुम उन्हीं के समान प्रिय हो। जो लोग दूसरे जप तप यज्ञ दान आदि करते हैं, कार्तिक में किए गए व्रत के सामने उनका फल बहुत थोड़ा होता है, यानी कार्तिक के व्रतों का सोलहवां भाग भी नहीं है। इस तरह से सत्यभामा भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी महाराज से अपने पहले जन्म के पुण्य का प्रभाव सुनकर बहुत खुश हुई।